कार्तिक मास महत्मे अध्याय आठ नारज जी बोले अब मैं कार्तिक व्रत के उध्यापन का वर्णन करता हूँ जो सब पापों का नास कराने वाला है व्रत का पालन करने वाला मनुस्य कार्तिक सुक्लों चतूर्दसी को व्रत की पूरति और भगवान विष्णू की प्रीति की लिए उध्यापन करे तुलसी के उपर एक सुन्दर मंडप मनाए, उसे केले के खंबों से सयुक्त कर, नाना प्रकार की धात्वों से उसकी विचित्र सोबावडाए, मंडप के चारों और दीपकों की स्रेडी सुन्दर ढंग से सजा कर रखे, मंडप में सुन्दर बंदनवारों से सुसो भी चार दर्वाजे बनाए, उन्हें फूलों से तथा चवर से सुजोद जित करे, द्वारों पर प्रत्रक म्रतक मिट्टी के द्वारपाल बना कर उनकी पूजा करे, उनके नाम इस प्रकार है, जै विजै, चंड, प्रचंड, नंद, सुनंद, कुमुद और कुमुदार्च, उन्ह के उपर पून, पत्र, तथा पंचरतने से संयुक्त कलस की इस्तापना करे, कलस के उपर संख, चक्र, गदाधारी भगवान विश्नु का पूजन करे, भक्ति पूर्वक उस्तिती में उपवास करे, तथा रात्री में गीत, वाद, कीरतन, आदी, मंगल में हायोजनों के ग्रेक्डों हो जन्मों की पाप, रासी से मुप्थ हो जाते हैं, जो मनुष्य भगवान के निमित, जाकरत करके रात्री भर भगवान का कीरतन करते हैं, उनको असंख्य गौधान का फल मिलता है जो मनुस्य भगवान की मुर्थी के सामने निर्थ गान करते हैं उनके अनेकों जन्मों की एकतरित पापनस्थ हो जाते हैं जो भगवान के सम्मुग बैटकर किर्दन करते हैं और बंसी आदी बजाकर भगवत भगतों को प्रसन्य करते हैं तथा भगती से रातरी भर जाकरर करते हैं उन्हें करोडों तीर्थ करने का फल मिलता है उसके बाद पूरी मासी में एक साप पतिनी प्रामवड को निमंतरित करें प्राता कालिस नान और देव पूजन करके वेदी पर अगनी की स्थापना करें और भगवान की प्रीती के लिए तिल और खीर की आहुती दें होम की सेश्विदी पूरी करके भक्ती पूर्वग ब्रामवड का पूजन करें और उन्हें यथा सकती दक्छिडा दें फिर उनसे इस प्रकार छमा प्रातना करें आप सब लोगों की अंकमपा से मुझ पर भगवान सद्या प्रसन हो इस व्रत को करने से मेरे साथ जन्मों के क किये हुए पाप नस्ठ हो जाए और मेरी संतान चिरन जीवी हो इस पूजा के द्वारा मेरी सभी मनों कामनाय पूर्ण हो मेरी मृत्यू के पश्षाद मुझे अतिसे दुर्लव विष्णु लोग की प्राप्ती हो पूजा की समस्तवस्तों के साथ गाय का भी दान में दें उसके पश्षाद घरवालो और मित्रू के साथ स्वयंभोजन करे भगवान द्वादसी दिती को सयन से उठे त्रियो दसी को देताओं से मिले चतूर दसी को सबने उनका दर्सन एवं पूजन किया इसलिए उस दिती में भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए गुर इस प्रकार कार्तिक के व्रत का पालन करते हैं वे धन्य और पूजनी हैं उन्हें उत्तम वलकी प्राप्ति होती है जो भगवान विष्णु की भक्ति में तत्पर हो कार्तिक में व्रत का पालन करते हैं उनके सरीर में इसी सभी पाप ततकाल नस्टो जाते स्रद्धा पूर व कार्ति के उध्यापन का महत मैं सुनता या सुनाता है व भगवान विश्णु का सायुज्य प्राप्त करता है जै स्रीकिष्ण